So hello friend, welcome back to our new video. आइए जानते हैं कि होली पर जो Chandra Grahan लगेगा उसका क्या सूतक काल का समय रहेगा और क्या हम लोग होली मना पाएंगे। जान लीजिए जरूरी जानकारियां, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है जो वाराणसी के ज्योतिषाचार्यों ने बताई है। दोस्तों, Chandra Grahan में गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतनी होगी या नहीं, क्योंकि सूतक भी आज ही लगने वाला है। ऐसे में किन बातों का हमें ध्यान रखना होगा, गर्भवती महिलाएं किन बातों का ध्यान रखें जिससे उनके गर्भ में पल रहा शिशु पर कोई भी आंच न आए और वो एकदम स्वस्थ रहे। आइए जानते हैं, पूरा अपडेट बने रहिएगा आप हमारे साथ, इंपॉर्टेंट जानकारी है, अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सूर्य और चंद्रमा के बीच में जब पृथ्वी आती है तब चंद्रग्रहण होता है और इस दौरान पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है और ग्रहण का देश दुनिया पर शुभ व अशुभ दोनों तरह का प्रभाव पड़ता है। इस बार कुछ राशियों पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा तो कुछ राशियों पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। अब जब राशियों पर असर पड़ रहा है तो गर्भ में पल रहे शिशुओं पर भी इसका असर पड़ता है। सूतक भारत में नहीं लग रहा, लेकिन आपको बता दें ग्रहण के दौरान फिर भी सावधानी बरतनी होती है। इस बार साढ़े चार घंटे तक का ग्रहण होगा। आइए जानते हैं पूरा अपडेट। देखिए, ग्रहण का देश दुनिया पर शुभ और अशुभ दोनों तरह का तो प्रभाव पड़ता है और शास्त्रों के अनुसार ग्रहण की घटना शुभ नहीं होती। इस वजह से ग्रहण के दौरान शुभ कार्य करने से मनाही होती है। होली पर इस बार सौ साल बाद Chandra Grahan का संयोग बन रहा है, यानी ग्रहण के साय में होली मनाई जाएगी। होली तो मनाई जाएगी लेकिन ग्रहण लगा होगा। होली हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार है और इस बार ये 25 मार्च को होगा और 25 मार्च को ही चंद्रग्रहण लग रहा है। ग्रहण को विज्ञान में खगोलीय घटना माना जाता है, लेकिन हिंदू धर्म में ज्योतिष विद्या में ग्रहण को अशुभ माना गया है, जो 9 घंटे पहले ही सूतक लग जाएगा। यानी कि अगर 25 मार्च को 10:30 बजे चंद्र ग्रहण लग रहा है तो देर रात 24 और 25 मार्च को सूतक भी लगा होगा। ऐसे में गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतनी होगी या नहीं। दरअसल होली पर चंद्रग्रहण का जो प्रभाव है उसको जान लीजिए। होली पर चंद्रग्रहण का कोई प्रभाव इस बार नहीं पड़ेगा क्योंकि भारत में चंद्रग्रहण नहीं दिखेगा, इसलिए ग्रहण का सूतक मान्य नहीं होगा। और सूतक के दौरान जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जिन बातों की रोकथाम रहती है, वो ऐसा कुछ भी होने वाला इस बार नहीं है। ज्योतिषियों के अनुसार होलिका दहन और रंगोत्सव में रंग खेलने पर कोई प्रतिबंध नहीं होगा, लेकिन ज्योतिषियों का मानना है कि गर्भवती महिलाओं को सावधानी ग्रहण के दौरान रखनी होगी। और पच्चीस मार्च को साढ़े दस बजे से ग्रहण लग रहा है, इस दौरान आपको ध्यान देना होगा। वैसे भी गर्भवती महिलाओं जिनके की सात, आठ या नौ महीने के बच्चे होंगे पेट में, उन लोगों को ध्यान विशेष रूप से रखना है क्योंकि कोई भी अनहोनी ना घट जाए, गर्भ में पल रहे बच्चे पर कोई ना कोई कमी आ जाती है इस ग्रहण के दौरान। ऐसे में आप सावधानी पूर्वक बैठे रहिए, रामायण का जाप कर सकते हैं, कोई मंत्र का जाप कर सकते हैं, कोई नुकीली चीज का आप इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा। जी हाँ, साढ़े चार घंटे की बात है, आराम से आप बैठ सकते हैं, त्योहार हमेशा आते रहते हैं, ऐसा ज्योतिषियों का मानना है। फिलहाल आपका क्या मानना है कमेंट कर दीजिएगा। साढ़े चार घंटे तक तो चंद्रग्रहण रहेगा। ज्योतिष विशेषज्ञों के अनुसार ये चंद्रग्रहण 25 मार्च को सुबह साढ़े दस बजे लग जाता है, जो दोपहर तीन बजे तक रहेगा। ये एक उपछाया चंद्रग्रहण है। बहुत लोग कह रहे हैं भारत में नहीं दिखेगा, इसलिए सूतक के समय कोई भी बेराव करने की जरूरत नहीं है। हालांकि ग्रहण के दौरान तो करना पड़ेगा। साढ़े चार घंटे का समय होगा जिस दौरान गर्भवती महिलाओं को इन बातों का ध्यान तो रखना चाहिए। आइए जानते हैं कि कहां कहां पर चंद्रग्रहण दिखेगा। देखिए, चंद्रग्रहण अमेरिका, जापान और रूस के कुछ हिस्सों में, Ireland, England, Spain, Portugal, Italy, Germany, France, Holland, Belgium, इन सभी जगहों पर दिखने वाला है।
भारत सहित दक्षिण एशिया में भी यह नजर नहीं आएगा। लेकिन आइए अब जान लेते हैं कि अगर आप एक गर्भवती महिला हैं तो किन बातों का ध्यान चंद्र ग्रहण के दौरान रखना होता है। देखिए, आप ये काम बिल्कुल मत करिएगा। चंद्र ग्रहण में सूतक लगने के बाद कोई भी शुभ काम नहीं होता। इस बार सूतक नहीं लग रहा तो आपके सभी शुभ कार्य और धार्मिक कार्य आप कर सकते हैं। फिलहाल चंद्र ग्रहण अगर लग गया है तो भोजन भी नहीं करना चाहिए और बनाना भी नहीं चाहिए। जी हाँ, भारत में दिखे या ना दिखे ग्रहण तो लग ही रहा है। ग्रहण के समय किसी मंदिर में नहीं जाना चाहिए और इस बार भी जब ग्रहण लगा होगा चार घंटे तक तो कोई मंदिर में पूजा वगैरह नहीं होगी। चंद्र ग्रहण के दौरान तुलसी के पौधों को बिल्कुल भी स्पर्श मत करिएगा। ग्रहण के समय किसी तरह की धारदार वस्तुओं जैसे चाकू, सुई, तलवार, इसका इस्तेमाल गर्भवती महिलाओं को नहीं करना चाहिए और नकारात्मक ऊर्जा इससे अधिक पैदा होती है तो इससे आप बचिएगा। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के समय घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलना चाहिए। ऐसे में आपको इस बात का ध्यान रखना होगा। तीन चार घंटे की बात है, कमरे में आप रह सकती हैं, रामायण का पाठ कर सकती हैं, भगवान का जाप कर सकती हैं, लेकिन नुकीली चीजों का इस्तेमाल नहीं करना और खाना पीना भी नहीं होगा। दोस्तों, आपको बता दें चंद्रग्रहण के समय आप ये काम जरूर कर लीजिएगा। देखिए, चंद्रग्रहण लगने का मतलब है कि चंद्र देवता पर संकट मंडरा रहा है। यही कारण है कि लोग देवी देवता का भजन करने लगते हैं। ये शुभ माना गया है। चंद्रमा के मंत्रों के अलावा राहु केतु के मंत्रों का भी जाप आप कर सकते हैं। साथ ही चंद्रग्रहण के समय दुर्गा चालीसा, विष्णु सहस्त्र नाम का या श्रीमद् भागवत गीता, ये सब चीजों का पाठ आप कर सकते हैं। चंद्रग्रहण के समापन के बाद स्नान जरूर करिएगा। तिल, काला वस्त्र और साबुत उड़द, आटा, दाल, चावल, चीनी, इन चीजों का दान आप करिएगा। तो एक अपडेट था। I hope कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मैंने एक सही जानकारी दी है, आप उसका कितना पालन करते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि सूतक नहीं लग रहा है इसलिए सूतक के समय जो हम लोग सावधानी बरतते हैं वो नहीं करना है। लेकिन ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि उनके गर्भ में शिशु पल रहा है, उस पर कुछ भी असर होता है तो जीवन भर की समस्याएं झेलनी पड़ती है। मैंने जो बताया है वो ज्योतिषियों के द्वारा बताई गई जानकारी है, जो आर्टिकल में था वो मैंने आपको बता दिया है। I hope कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं नए अपडेट में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।